पंचांग के अनसार होली का पर्व फालगुन महीने की पूर्णमा तिथी के दिन मनाय जाता है इस दिन होली 25 मार्च 2024 को है लेकिन इसी दिन यानी होली पर साल का पहला चंदर ग्रहंट भी लगने जा रहा है शास्तरों और जोतीश में चंदर ग्रहंट की घटना शुब नहीं मानी जाती है इसलिए ग्रहंट का सूतक लगते ही शुब और धार्मिक कारियों पर रोक लगाई जाती है होली के दिन यानी 25 मार्च को चंदर ग्रहंट सुबह 10 बचकर 23 मिनिट से लगेगा और दोपहर 3 बचकर 1 मिनिट पर समापत हो जाएगा चंदर ग्रहंट की कुल अवधी 4 गंटे 36 मिनिट की होगी चंदर ग्रहंट का परम ग्रास दोपहर 12 बचकर 43 मिनिट पर है वही ग्रहंट के दिन चंदरमा शाम 6 बचकर 45 मिनिट पर उदय होगा होली पर लगने वाला साल का पहला चंदरगहन भारत में नहीं दिखाई देगा लेकिन कुछ वैगयनिकों का ये दावा है कि भारत में भी चंदरगहन 25 मार्च को दिखाई देगा लेकिन होली का दहन और धार्मिक कारियों पर भी इसका प्रवावल नहीं पड़ेगा और ये क पुछ देशों में दिखाई देगा जैसे आयरलेंड, इंगलेंड, स्पेन, पुर्टगाल, इटली, जर्मनी, फ्रांस, हॉलेंड, बैंजियम, दक्षिनी नॉर्वे, स्विच्जर लेंड, उत्तरीव, दक्षिनी अमेरिका, जापान, रूस का पूर्वी भाग, पश्शिमी आस्ट्रेलिया को छोड़ कर, शेश आस्ट्रेलिया और अधिकांश अफ्रिका में देखा जा सकेगा, होली के दिन लगने वाला चंदर ग्रहन, एक ओप छाया ग्रहन है, जो कि कन्या राशी में लगेगा, भारत में भी ग्रहन के दौरान, सावधानी और सतरकता बरतना, ज जोतीश के नसार, ग्रहन काल के दौरान, महा मृत्युन्जे मंत्र, गायत्री मंत्र और नव ग्रह मंत्रों का जाप करने से शुब फल की प्राप्ती होती है, चंदर ग्रहन की समय जरुरत मंदों को काला तिल, आटा, ओड़त दाल, चीनी, चावल और सफेत कपड़े का दा कर लीजिए, ऐसे ही नए नए वीडियोज देखने के लिए, आप सभी को होली की हार्दिक्षप कामनाए, जैश्री कृष्णाम